Hello students, MCC की ऑल इंडिया 15% कोटा की first round second round complete हुआ। Mopup round counselling की यहाँ पे आपकी जैसे कि रिपोर्टिंग जो है आज से स्टार्ट यहाँ पे कर दी जा चुकी है। सेवनटीन ऑफ द दिसंबर को आपका यहाँ पे फाइनल अलॉटमेंट रिजल्ट जो है वो यहाँ पे डिक्लेयर किया जा चुका है। 18 दिसंबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स ऑफ द दिसंबर तक यहाँ पे आपकी रिपोर्टिंग चलेगी जो आपको अलॉटेड कॉलेज है। उसके बाद जो आपकी वैकेंट सीट होंगी वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ द दिसंबर तक जो आपकी स्टे राउंड वैकेंसी के लिए कॉलेजेस को AIIMS, JIPMER, deemed university, central universities को यहाँ पे ट्रांसफर कर दी जाएंगी, जितनी भी नॉन रिपोर्टिंग और वैकेंट सीट होंगी, जिसकी पूरी डिटेल एमसीसी की website में यहाँ पे पब्लिश कर दी जाएगी। मैं आपको इस वीडियो में mopup round counselling का क्या कट ऑफ रहा है और स्टे राउंड वैकेंसी जब होगी तो इसमें किस स्टूडेंट्स को यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए उसके बारे में आपसे इस वीडियो में बात करूंगा। तो स्टूडेंट्स, अगर mopup round counselling में सबसे पहले अगर आपसे बात करूं बीएचयू की क्लोजिंग रैंक की, तो बीएचयू की जो क्लोजिंग रैंक आपकी रही, आईएमएस बीएचयू की अगर बात करें तो ईडब्ल्यूएस के लिए जो आपकी रही वहाँ पे 2711 के लिए बात करें, वहीं पे एससी कैटेगरी के लिए बात करें तो आपकी 45182 जो आपकी क्लोजिंग रैंक यहाँ पर रही। बाकी जो आपकी रेस्ट ऑफ द कैटेगरी में जो सीटेड अलॉटेड हुई है वो सीट आपकी डेंटल बीएचयू में अलॉटेड यहाँ पे सीट हुई है, तो आप उसकी देख सकते हैं कैटेगरी वाइज जो आपकी कट ऑफ यहाँ पे क्लोजिंग रैंक क्या रही है। जनरल कैटेगरी की बात करें तो 19,116, वहीं पे ईडब्ल्यूएस के लिए बात करें तो 20,640, ओबीसी के लिए बात करें तो 22,090 जो है यहाँ पे क्लोजिंग रैंक यहाँ पर रही है। दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करें तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी आपके दो दो कॉलेज जो आते हैं वो लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज और मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज की अगर मैं यहाँ पे आपसे बात करूँ तो जनरल कैटेगरी के लिए डी यूनिवर्सिटी कोटा से mopup round counselling में 6471 आपकी लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए रही। वहीं पे अगर बात करें मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज की तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से आपकी 18713 जो है क्लोजिंग रैंक यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए। ओबीसी कैटेगरी के लेकिन आपसे अगर मैं आपसे बात करूँ मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज की तो ये आपकी डेंटल का यहाँ पे अलॉटमेंट हुआ है। वहीं पे अगर एमबीबीएस के अलॉटमेंट की मैं आपसे बात करूँ तो फाइनल लास्ट अलॉटमेंट आपका लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में यहाँ पे हुआ है, जिसके लिए कैटेगरी वाइज आपकी यहाँ पे कट ऑफ आपको दिख जाएगी। वहीं पे अगर बात करें आईपीयू से, अगर आईपीयू न्यू दिल्ली की अगर mopup round counselling में मैं आपसे बात करूँ तो जो कैटेगरी वाइज कुछ अलग अलग कॉलेज अलॉट हुए हैं, जैसे कि अगर मैं आपसे बात करूँ S T S C category की, S C S T category के लिए तो एससी कैटेगरी में आपको एमबीबीएस में वीएमएमसी अलॉट हुआ लास्ट रैंक 43,592 पे। वहीं पे अगर मैं डेंटल के लिए बात करूं तो डेंटल के लिए ESIC dental college and hospital सभी कैटेगरी में आपका लास्ट अलॉटमेंट इसी कॉलेज में हुआ है। और अगर कैटेगरी वाइज रैंक की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए आपकी 29,196, वहीं पे ओबीसी के लिए बात करूं तो आपकी 44,052 जो है वो आपकी यहाँ पे रैंक रही। जिपमर जिपमर के लिए अगर मैं आपसे बात करूं तो जिपमर में आपका दो कॉलेजेस जो है यहाँ पे अलॉट हुए। एसटी कैटेगरी के लिए पुडुचेरी कॉलेज यहाँ पे अलॉट किया गया है, जिसकी क्लोजिंग रैंक आपकी 18,475 रही। जनरल कैटेगरी के लिए जो आपकी क्लोजिंग रैंक यहाँ पे रही है वो काफ़ी ज़्यादा रही, 20,610 जो है वो यहाँ पे आपकी कॉलेज की जो है क्लोजिंग रैंक यहाँ पर रही है। मैं इसको पूरा Telegram पे पब्लिश कर दूंगा, आप इसको वहाँ से ईजिली देख सकते हैं, एक बार आप चाहें तो देख सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं आपसे एम्स की बात करूँ तो जो फाइनल लास्ट अलॉटमेंट हुआ है mopup round counselling में वो एम्स जम्मू में यहाँ पे दिया गया। और एम्स जम्मू में अगर मैं बात करूँ जनरल कैटेगरी के लिए तो nine thousand one hundred twenty four जो है वो क्लोजिंग रैंक रही जनरल कैटेगरी के लिए। वहीं पे S C S T O B C के लिए बात करूँ तो ten thousand two hundred and forty three, S C category के लिए sixty one thousand one hundred and fifty five, वहीं पे एस टी कैटेगरी के लिए seventy eight thousand nine hundred and thirteen जो है वो आपकी क्लोजिंग रैंक यहाँ पर रही है। ये आपकी क्लोजिंग रैंक रही है। अगर मैं अब आपसे बात करूँ कि स्टेट राउंड वैकेंसी क्या होगी, मान लीजिए अगर जब आपकी स्टेट राउंड वैकेंसी होगी और कोई भी सीट अगर आपकी वैकेंट रहती है और आपने कोई भी काउंसलिंग में कॉलेज आपको स्टेट और mop up round में अलॉटेड यहाँ पे नहीं हुआ है और आपको आसपास रैंक में किसी कॉलेज अलॉट होता है तो आप लोग उसमें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। Thank you.